दोस्तों, अगर आपको अपने लैपटॉप या pc में कुछ भी डाउनलोड करना हो, सॉफ्टवेयर या कुछ भी डाउनलोड करना हो, तो सबसे पहले आपका वो लैपटॉप और pc Internet से कनेक्ट होना चाहिए। और अगर आप उस pc को वाईफाई के थ्रू यूज़ कर रहे हो तो वाईफाई का ड्राइवर आपके में होना चाहिए, तभी आप कनेक्ट कर पाओगे। लेकिन यहाँ पे सिचुएशन क्या है कि आपके में वाईफाई का ही ड्राइवर नहीं है और वही आपको डाउनलोड करना है। तो होता ये कि अगर वाईफाई का ड्राइवर आपके में होता, आप Internet से कनेक्ट कर पाते उस लैपटॉप को, तो बाकी चीज़ों को आप डाउनलोड कर सकते थे। लेकिन यहाँ पे पहले ही वाईफाई का ही ड्राइवर नहीं है और उसी को डाउनलोड करना है, तो आप लैपटॉप तो अपने Internet से कनेक्ट कर नहीं पाओगे। तो ऐसे सिचुएशन में आप कैसे उसमें अपने लैपटॉप में वाईफाई का ड्राइवर इंस्टॉल करोगे? तो बहुत सिंपल सा इसका मैं तरीका आपको बताऊंगा। तो हम लोग क्या करेंगे कि उस वाईफाई के ड्राइवर को कहीं बाहर से डाउनलोड कर लेंगे। जैसे कि सबसे अच्छा एग्जाम्पल है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से डाउनलोड कर लो। सिंपली आपको क्या करना है कि अपने मोबाइल फ़ोन में ब्राउजर ओपन करना है और गूगल में लिखना है। जैसे कि मान लो एग्जांपल के लिए मेरा जो लैपटॉप है Lenovo का है जेड पाँच सौ सत्तर, तो गूगल में आपको लिखना है Lenovo Z पाँच सौ सत्तर ड्राइवर डाउनलोड। तो सबसे पहले ही ऊपर में Lenovo की वेबसाइट आ जाएगी। इसी तरह से जो आपकी कंपनी होगी अपने मॉडल नंबर के साथ जब आप लिखोगे गूगल में तो सबसे ऊपर आपका वेब, आपकी कंपनी का वेबसाइट आ जाएगा। अब इस वेबसाइट को खोलना है और यहाँ पे आप देख रहे हो कि बहुत सारे ड्राइवर्स वगैरह दिए हुए हैं। तो इसमें से जो वाईफाई का ड्राइवर है वो आपको डाउनलोड कर लेना है। ड्राइवर हमारे मोबाइल में डाउनलोड हो गया है। अब आपको सिंपली क्या करना है कि डाटा केबल का यूज करके जिस तरह से हम लोग फाइल वगैरह कॉपी करते हैं, फोटो वगैरह ट्रांसफर करते हैं अपने लैपटॉप में, उस तरह से इस ड्राइवर को अपने लैपटॉप में कॉपी कर लेना है। और उसके बाद से ड्राइवर को लैपटॉप में ट्रांसफर करने के बाद सिंपली उस पर डबल क्लिक करके आप इंस्टॉल कर लीजिए, तो आपका काम हो गया। अब आप जब ड्राइवर इंस्टॉल करने के बाद अपने लैपटॉप को रीस्टार्ट करोगे, रीस्टार्ट करना जरूरी होता है कोई भी आप ड्राइवर जब इंस्टॉल करते हो तो। और एक और चीज़ मैं बता दूं कि सिंपल शट डाउन में और रीस्टार्ट में अंतर होता है, इसलिए आप लोग रीस्टार्ट करना जब भी ड्राइवर इंस्टॉल करना। तो तो रिस्टार्ट करने के बाद अब आप Internet से कनेक्ट कर पाओगे। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, कुछ पूछना चाहते हो आप तो नीचे कमेंट करना, मैं आपको जरूर रिप्लाई करूंगा। और अगर कंप्यूटर साइंस और इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जैसी चीज़ें पसंद हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आप लोग जरूर दबा लेना, ताकि जो मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। All right friends, this is Anand signing out.